अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to our YouTube channel Italian language के कोर्स B2 के लेसन नंबर सेवन में आप सबको वेलकम। और आज के इस लेसन में हम देखेंगे usi di proprio, यानी कि यूजेस ऑफ proprio। Proprio में जो है italian लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। कन्वर्सेशन जब आप करते हैं, बातचीत करते हैं, तो ये proprio लफ्ज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा जो है इस्तेमाल होता है italian लैंग्वेज में, ठीक है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं जी proprio जो लफ्ज़ हैं इसको हम दो तरह से जो है इस्तेमाल कर सकते हैं या दो तरह से जो है ये इस्तेमाल हो सकता है। एक तो एज अ एवर्बियो यानी कि एज अ एडवर्ब के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, और दूसरे नंबर पे एज अ एडजेक्टिवो यानी कि एज अ एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है। ये दो तरह से आप जो है proprio को जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, proprio इस्तेमाल हो सकता है एवर्बियो के तौर पर और एडजेक्टिवो के तौर पर, ठीक है। सबसे पहले हम समझते हैं जी एवर्बियो के तौर पर, ठीक है। अवर्बियो के तौर पर जब इस्तेमाल होगा तो ये इनवेरिएबल होगा, यानी कि नॉन काम्बिया माई। जो proprio है वो मुज़क्कर मोनस वाहिद जमा के साथ चेंज नहीं होगा जब हम एज अ अवर्बियो इस्तेमाल कर रहे होंगे proprio को, ठीक है। और जब एज अ अवर्बियो हम proprio को इस्तेमाल कर रहे होंगे तो इसमें भी दो तरह के जो है मतलब बन सकते हैं proprio के। पहला हम समझते हैं जी, पहला मतलब क्या बन सकता है proprio एज अ अवर्बियो के लिए। पहला मतलब बन सकता है जी precisamente, esattamente। Precisamente कहते हैं प्रिसाइसली और esattamente कहते हैं एग्जैक्टली, ठीक है। इसको कुछ एग्जांपल से हम देखते हैं जी। पहली एग्जांपल, questo articolo parla proprio della prima guerra mondiale। Questo articolo, ये आर्टिकल parla बात कर रहा है proprio। अब यहाँ पे जो proprio का मतलब होगा वो होगा precisamente, precisely, proprio della prima guerra mondiale, पहली जो है जो जंग हुई थी, आलमी जंग हुई थी, ये proprio यानी कि प्रिसाइजली उसके बारे में बात कर रहा है। इसका मतलब क्या बना, ये जो आर्टिकल है ये प्रिसाइजली जो फर्स्ट जो है आलमी जंग थी, ठीक है, वर्ल्ड वार थी, उसके बारे में बात कर रहा है। इस सेंटेंस का ये मतलब बनता है, ठीक है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, Avevi ragione, तुम ठीक थे। È proprio come dici tu, è proprio come dici tu। यहाँ पे proprio का मतलब क्या बना, esattamente, ये एग्जैक्टली ऐसे ही है जैसे तुम कह रहे हो, ठीक है। वो कह रहा है कि तुम जो है ठीक कह रहे थे, ये एग्जैक्टली ऐसे ही है जैसे तुम कह रहे थे, ठीक है। Avevi ragione, è proprio come dici tu। एक और एग्जांपल देख देख लेते हैं जी। Marina ha detto proprio così, Marina ha detto proprio così, यानी कि जो मरीना है उसने बिल्कुल ऐसे ही कहा था। अब यहाँ पे जो proprio का जो कह लें कि होगा मीनिंग esattamente, एग्जैक्टली ऐसे ही उसने कहा था, ठीक है। ये तो जो proprio है एज अ अवर्बियो उसका पहला जो है कह लें कि पहला मीनिंग जो है precisamente या esattamente ये हो सकता है, ठीक है। इसका एक और जो है एक और एज अ मीनिंग इस्तेमाल हो सकता है davvero o veramente, ठीक है।
ये proprio का जो पहला हमने एज अ अवेरबियो मीनिंग पढ़ा था वो precisamente था या esattamente। जो proprio as a avverbio same उसी कैटेगरी में अभी, तो ये davvero भी बन सकता है और veramente भी बन सकता है। इसके भी कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। Sei proprio brava in matematica, ठीक है, Sei proprio brava in matematica। यहाँ पे proprio का क्या मतलब बना? Davvero, sei davvero brava in matematica, यानी कि तुम मैथमेटिक्स में बहुत अच्छी हो, ठीक है, तुम मैथमेटिक्स में बहुत अच्छी हो। यहाँ पे brava है इसलिए आ, अच्छी का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे क्योंकि brava लड़की के लिए इस्तेमाल होता है, अगर bravo होता तो वो लड़के के लिए इस्तेमाल होना था, ठीक है। Sei proprio brava in matematica, sei davvero brava in matematica, ठीक है। एक और एग्जांपल देख लेते हैं इसकी। Oggi Miriam sta proprio male। Oggi Miriam, आज Miriam sta proprio male, veramente male, sta veramente male, ठीक है, यानी कि आज जो मिरियम है वो सच में बहुत ज़्यादा बीमार है, ठीक है। Sta ver-, sta veramente male, वो आज बहुत ज़्यादा बीमार है, ठीक है। तो ये proprio as a avverbio हमने देखा, ठीक है। दो तरह के जो है मीनिंग्स हमारे पास सामने आए proprio as a avverbio के। पहला तो ये हो सकता है precisamente या esattamente, और दूसरा ये हो सकता है davvero और veramente, ठीक है। अब हम आ, देखेंगे proprio as a aggettivo, यानी कि proprio as a adjective, ठीक है। Proprio as a aggettivo जब हम इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पे आपने पे अटेंशन जो है देनी है थोड़ी, क्योंकि यहाँ पे जो है variabile है। जो proprio as a avverbio था वहाँ पे जो variabile नहीं था, यानी कि जो proprio की जो फॉर्म है वो चेंज नहीं होनी थी एज अ मुज़क्कर मोनस या वाहिद जमा को देखते हुए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे proprio as a aggettivo, proprio as a adjective जो है, जो इसकी फॉर्म जो है वो चेंज होगी, वो वेरिएबल होगी, वेरिएबल होगी, ठीक है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए हम जो है देख लेते हैं proprio जो है वो proprio भी हो सकता है, propria भी हो सकता है, proprie भी हो सकता है और propri भी हो सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये वेरिएबल है यहाँ पे एज एडजेक्टिव जब हम इस्तेमाल करेंगे proprio को, ठीक है, तो वेरिएबल होगा, तो इस लिहाज से मुज़क्कर मोनस और वाहिद जमा के लिए अलहदा अलहदा कह लें कि वो थोड़ी फॉर्म चेंज होगी, जिस तरह ये आप देख रहे हैं proprio, propria, proprie, propri, ठीक है। अब यहाँ पे भी proprio as adjettivo भी में भी हमारे पास दो तरह के जो है इसकी कह लें कि मीनिंग बन सकते हैं आगे। जिस तरह proprio as a avverbio में हमारे पास दो तरह की कह लें कि उसके मीनिंग थे, अब as a proprio as a aggettivo में भी हमारे पास दो तरह के इसके मीनिंग हो गए। पहला काम क्या कर सकते हैं proprio as aggettivo? Sostituisce un aggettivo possessivo in frasi impersonali in cui Il soggetto non è specificato, ठीक है। अब ये डेफिनेशन थोड़ी मुश्किल लग रही है, ठीक है, लेकिन ये इजी है। Sostituisce un aggettivo, ये एक एडजेक्टिव को जो है क्या लेके उसकी जगह लेता है। In frasi impersonali, जो पर्सनल कह लें कि जुमले होते हैं, in cui il soggetto non è specificato, जहाँ पे जो है सब्जेक्ट जो है वो स्पेसिफाइड नहीं होता, ठीक है। अब इसको हम एग्जाम्पल से देख लेते हैं ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। डेफिनेशन थोड़ी सी टफ है लेकिन एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं जी। È importante difendere i propri ideali। È importante, ये ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है, डिफेंडरे, डिफेंड करना, i propri ideali, जो आइडियाज़ को जो है डिफेंड करना। अब यहाँ पे जो propri ideali का क्या मतलब हुआ, propri का मतलब यहाँ पे हुआ, ठीक है, मतलब हाँ मेरे आइडियाज़, तुम्हारे आइडियाज़, उनके आइडियाज़, किसी के भी आइडियाज़, ठीक है। तो i propri ideali यानी कि जो आइडियाज़ हैं ये इंपॉर्टेंट है उनको डिफेंड करना। अब जो डेफिनेशन में भी वो यही बात कर रहा है, impersonali, ये पर्सनल में आ जाता है यहाँ पे, propri ideali यानी कि ये पर्सनल में आ जाता है। Soggetto non è specificato, यहाँ पे सब्जेक्ट जो है वो स्पेसिफाइड नहीं है, ठीक है, मतलब किसके आइडिया, तो ये पर्सनल में आई propri ideali यानी कि हर किसी के जो पर्सनल आइडियाज़ की बात हो रही है, ठीक है। वो कह रहा है कि इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है डिफाइन करना है propri ideali, जो जो किसी के भी जो आइडियाज़ हैं उनको डिफाइन करना। एक और एग्जांपल देख लेते हैं, Bisogna poter esprimere le proprie opinioni। अब यहाँ पे भी वही बात हो रही है, तकरीबन वही पर्सनल ओपिनियंस की बात हो रही है। Bisogna poter esprimere, ज़रूरी है कि इजहार करें, le proprie opinioni, जो ओपिनियंस हैं उनका। अब यहाँ पे जो ओपिनियंस हैं वो किस के ओपिनियंस हैं, मेरे हो सकते हैं, आपके हो सकते हैं, किसी थर्ड पर्सन के हो सकते हैं, ठीक है, किसी ग्रुप के हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो proprie opinioni जो इस्तेमाल हुआ है, ठीक है, यहाँ पे डेफिनेशन में भी ये वही बात कर रहा था, जो frasi impersonali जिसमें soggetto जो है वो non è specificato, जहाँ पे सब्जेक्ट जो है वो स्पेसिफाइड नहीं है, मतलब एक जुमला इम्पर्सनल है, पर्सनल ओपिनियंस की बात हो रही है, ठीक है, हर एक के ओपिनियंस की बात हो रही है। तो ये दो कहने की एग्जांपल से में भी आपको समझ आया होगा। अब हम दूसरा जो है इसका इस्तेमाल देख लेते हैं, दूसरा मीनिंग देख लेते हैं as a proprio aggettivo। Quando si riferisce della terza persona, जब आपको रेफ़र किया जाता है, जब रेफ़र किया जाता है थर्ड पर्सन को, proprio può sostituire, जो proprio है वो जगह ले सकता है l'aggettivo possessivo, एडजेक्टिव पोसेसिव की जगह ले सकता है, ठीक है। इसकी भी हम एग्जांपल्स देख लेते हैं। Ogni bambino vuole bene alla propria mamma, ठीक है। Ogni bambino, हर बच्चा, vuole bene, चाहता है, प्यार करता है, alla propria mamma, उसकी माँ से, ठीक है। अब यहाँ पे जो propria का मतलब होगा वो आ, होगा पर्सनल में आ जाएगा, उसकी थर्ड पर्सन के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है। हर एक की अपनी अपनी माँ की बात हो रही है, ठीक है। जिस तरह डेफिनेशन में लिखा हुआ है proprio può sostituire l'aggettivo possessivo, ठीक है। Quando si riferisce della terza persona proprio può sostituire l'aggettivo possessivo। तो यहाँ पे जो proprio mamma लिखा हुआ है इसका मतलब है अपनी माँ को, ठीक है। Ogni bambino vuole bene alla propria mamma, हर बच्चा जो है अपनी माँ को प्यार करता है, पस, पसंद करता है, vuole bene, अच्छा, उसके लिए अच्छा चाहता है, ठीक है। तो ये था आज का जो है proprio के मुतल्लिक हमने डिटेल से जो है हमने देखा। Proprio एज अ एवर्बियो जब इस्तेमाल हो तो उसके क्या क्या मीनिंग्स निकल सकते हैं या वो कैसे इस्तेमाल होगा, और proprio एज अ एडजेक्टिव जब इस्तेमाल होगा तो उसके क्या क्या मीनिंग्स निकल सकते हैं, वो कैसे इस्तेमाल होगा। तो proprio जो है ये एग्जैक्टली जो है italian कन्वर्सेशन में आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, काफ़ी इस्तेमाल होता है italian बातचीत में। तो होप सो आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। मेरी आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिए बहुत सारा ख्याल और मुझे रखिए दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़।